आज मैं आपके लिए ले करके आई हूँ इंस्टेंट हरे धनिए चटनी के पाउडर की रेसिपी। आप इस पाउडर को ट्रैवल पे भी लेकर के जा सकते हैं, घर में भी आप इसे इंस्टेंट यूज कर सकते हैं। अब हरा धनिया पीसने की ज़रूरत नहीं है, बस एक चम्मच आप पाउडर को पानी में घोलें और इंस्टेंट चटनी बना करके तैयार कर सकते हैं। ये आपके फैमिली फ्रेंड्स सभी को बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। इंस्टेंट हरे धनिए की चटनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हरा धनिया ले लिया है। इसे मैंने अच्छे से धो करके पंखे के हवा में सुखा करके ले लिया है। ये आप देख सकते हैं धनिया में ना बिल्कुल भी पानी नहीं है। साथ में यहाँ पे हमने थोड़ी सी पुदीने के पत्ते लिए हैं, इसे भी मैंने अच्छे से धो करके उसी तरीके से पंखे के हवा में सुखा करके ले लिया है। साथ में तीन हरी मिर्च लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन से चार लहसुन की कलियाँ। अब हम क्या करेंगे ना, एक मिक्सी का जार लेंगे, सारे हरे धनिए को इसमें डाल देंगे। साथ में यहाँ पे पुदीने के पत्ते भी हम इस टाइम पे ही ऐड करेंगे। ये देखिए, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। हरी मिर्च को आप काट करके इसमें ऐड करें। अगर आपको तीखा पसंद ना हो तो आप मिर्च की क्वांटिटी कम कर सकते हैं, लेकिन चटनी में ना थोड़ा तीखा रह, तीखापन रहता है ना, तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। साथ में यहाँ पे हमने भुने हुए चने का इसमें इस्तेमाल किया है। यहाँ पे मैं वन बाय फोर्थ कप चने का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ में वन टेबल स्पून भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड किया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक नींबू का रस खट्टापन के लिए। अब हम जार का ढक्कन लगा करके इसे ना हम बिल्कुल अच्छी तरीके से पीस करके ले लेंगे। और ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ें ना अच्छी तरीके से पीस के तैयार है। ये देखिए, क्योंकि हमने धनिया और पुदीने के पत्ते को ना अच्छी तरीके से सुखा करके ले लिया है। इसे आप ना पंखे के हवा में ही सुखाएं, धूप में बिल्कुल भी ना सुखाएं। अब हम इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर देते हैं। ये आप देख सकते हैं इंस्टेंट हरे धनिए की chutney ka powder बन के बिल्कुल तैयार है। अब मैं चटनी बना करके भी आपको दिखा देती हूँ। एक छोटी सी कटोरी में यहाँ पे हमने टू टेबल स्पून इस पाउडर को ऐड किया है।
थोड़ा सा यहाँ पे हमने इसमें पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। अब आप इस पाउडर को ट्रैवल पे भी लेकर के जा सकते हैं। अगर आपको इंस्टेंट चटनी खाने का मन करे तो आप इस पाउडर को पानी में घोलें और चटनी बनके तैयार हो जाएगी। स्नैक्स में यूज करें या पराठे के साथ आप इसे खाएं, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है। टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आएगी। ये आप देख सकते हैं इंस्टेंट हरे धनिए की चटनी बनके बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे स्टोर कैसे करें, एक कांच का जार लेंगे, इसे हम अच्छी तरीके से धो करके सुखा करके ले लेंगे और सारे पाउडर को हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं हमने सारे पाउडर को डाल दिया है। इसे आप 3 से 4 महीने आप इसे ईज़िली यूज कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। एक बार आप मेरे इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। ये आपके फैमिली फ्रेंड सभी को बहुत ही पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे आप ज़रूर से क्लिक करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप इस रेसिपी को शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में आप ज़रूर से लिखें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है। तो बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। Thank you.